अब दोस्तों जैसे की गर्मी के इस्ट आइडिंग होती है हमारा बेटरा बिल्कुल बेगार हो जाता है बेक अब भी नहीं दे पता है उसकी वज़़ा ये है जैसे की गर्मी की सुड़वात होती है तो हमारे घर में 2 या 3 पंके चलते हैं अब जैसे ही लाइड जाती है हमारा इंबेटर बिल्कुल काम करना छोड़ देता है इसलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ अगर आपके भी घर का इंबेटर का बेटर बेक अप नहीं दे रहा है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए बिशाल ओनलाइन क्लाजस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपकी बेटरी में पानी खतम हो जाता है तो आप पानी किस तरीके से डालेंगे तो आपका बेटरा खराब होने की जशाधा उम्मिद रहती है तो आप बजार से इस तरीके का आपको 5 लेटर की बोतल 50 रुपए में मिल जाती है, तो आप ये पानी लेकर आईए, बेटरे का पानी आपको किसी भी बेटरे वाली शोप पर मिल जाएगा, तो दोस्तों बेटरे में पानी डालनाई के समय आपको कुछ साबदानी भी बरतनी होती है, तो क्या साबदानी आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आप देखपाएंगे यहाँ पर 6 टर्मिनल यहाँ पर दिये गए हैं, 6 points आपको यहाँ पर दिये जाते हैं, तो जैसे कि आप देख़ेंगे यहाँ पर एक red color और एक green color आपको दिखाए दे रहोगा, तो यह जो green color है, मतलब आपका पानी है, यहाँ पर complete है इसमें पानी मतलब पूरा भरा हुआ है यह green होना चाहिए, दूसरे में भी यहाँ पर green दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर यह green नहीं है, यहाँ पर यह red है, इसका मतलब इसमें पानी डालने की ज़रूरत है, अब यहाँ पर हमारे जो चार पोइंट है, चार इन्बेटर का बटन भी बन कर देना है तो हमने इन्बेटर का बटन भी बन कर रखा है इसके बाद मैं आपको पानी डालने का तरीका सिखाता हूँ तो जैसे कि यहाँ पर आपको कोई डिये जाते हैं आपको इसको खोलना है इस तरीके से अब जैसे कि आप इसको खोल लेते हैं तो यहाँ पर आपको इसको इस तरीके से उल्टा करके रख देना है क्योंकि इसमें तेजाब होता है और इसमें पानी आप डारेक्ट नहीं डालेंगे क्योंकि गिनने का खतरा रेता है इसलिए आप इस तरीके की कोई एक बोतल काट सकते हैं बोतल को काटने के बाद इस तरीके से हम इसमें लगाएंगे और यह जो हमार पास पानी है इस पानी को हम डालेंगे अब जैसे कि आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं इसके बाद हम पानी को रखेंगे क्योंकि बेटर में ज्यादा पानी भी नहीं डालना होता है तो जैसे कि आप देखेंगे सिर्फ यह अभी आधा ही बरा है तो हमें इसमें मतलब और पानी अभी डालना है तो चलिए हम इसमें और पानी डालते हैं तो चलिए हम इसको लगा ग देखते हैं तो दोस्तो यहाँ पर हमारा जो पोइंट है green color में आगा आ है यानि कि हमें सिर्फ इतना ही पानी डालना है इसी तरीके से हम इसमें 4 पोइंट में भी आपको पानी डाल कर दिखा देते हैं तो finally दोस्तो हमने सभी पोइंट में पानी डाल दिया है तो इसी तरीके से आप भी घर के बेटरे में पानी डाल सकते हैं लेकिन दोस्तों पानी डालने से पेले आपको इस बात का हमेशा ध्यान लगना होगा, आपको जो इसके अंदर तेजाब होता है, वो हाथ पे नहीं लगने देना है, हो सके तो आप गिलाफ्स का यूज करें, मैंने बहुती साबधानी से इसमें पानी डाला है, तो इस बात का आप हमेशा ध्यान लगने, तो इस तरीके से दोस्तों आप घर पे बेटरे में पानी डाल सकते हैं, तो इसी तरीके की वीडियो समसरोज़ाई,